इस रम कार्ड, अगर आपके पास इस रम कार्ड है तो आप काफ़ी सरे गवर्मेंट का फायदा उठा सकते हैं लेकिन इस रम कार्ड की तरब से एक बहुती बड़ी अब्डेट आई है जिसमें काफी सारे लोग बेनिफिट ले सकते हैं जो पहले नहीं ले पाते थे इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ practically कैसे आप इसरम कार्ड जो नए अब्रेट आई हैं इससे कैसे benefit ले सकते हैं कैसे फायदा उठा सकते हैं इसका मैं complete process आपको दिखाने वाला हूँ तो चल लिए सुरू करते हैं इसके लिए आपको आना है गुगल पे और आपको यहाँ पर टाइप करना होगा इसरम कार्ड इसके बाद एंटर सबसे पहले लिंक आएगा इसरम.job.in आप इस पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपके सामने इसरम का officer website उपन हो जाएगा यहाँ पर देखिए registration is totally free register on इसरम और registered update लिखा है लेकर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे register on इसरम इसकी बाद आपके सामने एक और पेज आजाएगा जैसे आप यहाँ पर आजाएगे तो यहाँ पर देखिए red color में एक notice यहाँ पर scroll हो रहा है यहाँ पर लिखा है यदि आप एक platform worker है ओला, Uber जिसे की जो driver वगरा होत तो please इसरम पोर्टाल पे पंजीकरन करें या अपना बेबरन अपडेट करें इफ यू आर ए फ्लैटाम वार्कर वार्किंग विथ ओला, Uber, Amazon, Flipkart जैसे की कोई driver है जो की ओला में या फिर Uber में driving करता है या फिर कोई व्यक्ति Amazon Logistics में काम करता है, Flipkart में काम करता है तो उनके इसरम कार्ड में एक separate column दिया गया है जो कि आप अपना preference mention कर सकते हो, अब क्या काम करते हो वहाँ पर अपना ID डाल सकते हो ताकि इसरम से comment से आपको बहुत ज़्यादा benefit मिल सके तो अगर आपने इस से पहले इसरम कार्ड नहीं बनाया हुआ था तो आप यहाँ पर बना सकते हैं जिससे कि यहाँ पर अपना अधार linked mobile number डालना है इसकी बाद capture डालना है इसकी बाद अगर आप एक employees है EPFO या फिर ESIC का तो यहाँ पर yes करेंगे नहीं तो no इसकी बाद आपको send OTP पर क्लिक करना है आपकी mobile number में OTP आएगा OTP डाल की आप आगे बढ़ेंगे अपना e-shrum कड़ा बनाएंगे इसकी बाद आपके सामने e-shrum का application फॉर्माई जाएगा उसे आपको completely fill करना होगा अपना personal details देना होगा आप कौन से काम करते हो वहाँ पर डाला है जिससे कि यहाँ पर add गया है e-shrum में अगर आप Ola Uber Amazon flip card में काम करते हैं तो आपको वहाँ पर add करना ह होगा इ-shrum card कैसे बनाते हैं उसके पर मैंने complete वीडियो बनाया हुआ है उस वीडियो का link इस वीडियो के नीचे description box में मिल जाएगा आप जाके देख सकते हैं लेकिन अगर आप already इस रम card बनाये हुए हैं और अभी अभी ही आपने Ola Uber Amazon flip card में join किये हैं या फिर आप पहले पहले भी join किये थे लेकिन आप उस समय Ola Uber Amazon flip card का option नहीं था बोलके आप वहाँ पर update नहीं कर पाए अपना working details सो अपना कैसे working details वहाँ पर update करेंगे इसके लिए यहाँ पर देखिए already registered का एक link है इस पर click करेंगे नीचे आएगा दो option पहले है update profile तो इस पर click करेंगे आपकी अधारकार के साथ कौन सा mobile number link है यहाँ पर डालेंगे यह जो capture है यहाँ पर डालेंगे इसके बाद send OTP आपके mobile number में OTP आएगा उस OTP को यहाँ पर ऐसे डालेंगे इसके बाद submit आपको यहाँ पर अधारकार number डालना है इसके बाद नीचे authenticate type choose करेंगे fingerprint machine है तो यहाँ पर click करेंगे आखों का machine है तो यहाँ पर click करेंगे लेगिन सबसे आसान है OTP आपके mobile में OTP आएगा आप OTP डालें हैं यह capture को यहाँ पर डालके submit पर क्लिक करेंगे आपके registered mobile number में फिर से OTP आएगा आप यहाँ पर ऐसे डालेंगे इसके बाद validate यहाँ पर checkbox पर click नहीं करेंगे और सिर्फ update eqyc information पर click करेंगे आपके सामने दो option आएगा फिर से आपको click करना है update profile में इसके बाद आपके सा सुराएगा सबसे पहले है personal information, second address, तिन नमर है education and income, चार नमर में occupation and skills, पांच नमर पे है bank account details और छे नमर है preview तो जैसे कि हमको अपना occupation को काम को update करना है तो यहाँ पर हम click करेंगे occupation and skills में आपके सामने वाला screen आजाएगा जैसे कि पहले यह screen नहीं था, RUA platform worker नहीं था, यह no ह है तो हम यहाँ पर yes करेंगे, इसके बाद नीचे click करेंगे, यहाँ पर देखे काफी सरे option है, ride sharing service है, कोई sharing service में अगर आप काम करते हैं तो यहाँ पर click करेंगे, food and grocery delivery services, आप यहाँ पर अगर click करेंगे तो नीचे आजगा सुईगी, big basket, milk basket, grow for, chai point, जिस भी platform पे आप काम क दालेंगे और आगे बढ़ेंगे, लेकिन अगर आप सुईगी में काम नहीं करते हैं, जिसके logistic service में काम करते हैं, flip card हो गया, आपका amazon हो गया, तो e-card logistic भी है, fedex logistic farm है, delivery e-commerce logistic है, blue dart logistic services है, तो अपने हिसाब से यहाँ पर click करेंगे, अपना ID card number डालेंगे आगे बढ़े और भी कई services है, यहाँ पर e-marketplace है, professional service provider है, healthcare है, travel and hospitality है, content and mobile services, any other goods and services provider platform, तो यहाँ पर कहीं भी कोई भी जगा में आप काम करते हैं, तो यहाँ पर ऐसे select करके अपना ID card number डालेंगे, इसके बाद यहाँ पर देखिए primary occupation, आप कौन से post में हो यहाँ पर डालेंगे, अगर आप आपको नहीं पता चल रहा है, तो यहाँ पर click करगे, इस PDF file को open करगे, आप आगे बढ़ सकते हैं, इसके बाद जो भी information पहले से था, वो ही है, इसके बाद नीचे देखिए, update का एक option है, यहाँ पर update करेंगे, तो आपका इस रमकार में यह भला जो working details से update हो जाएगा, तो automatically जब भी government का कोई notification आएगा, कोई guideline आएगा, कोई rule आएगा, कि particularly यह काम जो करता है, सिर्फ इन ही के लिए फायदा है, तो उस टाइम आप काफी सारा फायदा उठा सकते हैं, और government का हर benefit का मजा ले सकते हैं, So I hope कि आपको यह वीडियो अच्छे लगा होगा, अगर आपको अच्छे लगा तो आप लिए वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ सह करें यह वीडियो को, आपके मन में कोई भी doubt है, कोई भी confusion है इसके रिखाड़ेंगा, तो इस वीडियो की नीचे comment करें, औ और हाँ, अभी तक आपने Instagram में follow नहीं किया, तो नीचे लिंक के जाके follow कर सकते हैं,